नमस्कार साथियों, मैं हूं अनुज शर्मा और स्वागत करता हूं अपने इस channel onlinechemistryclasses by Anuj sir में। और आज हम लोग बात करेंगे स्ट्रक्चर ऑफ एटम के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की। एक एक क्वेश्चन आपके सामने रखेंगे और इसके आंसर्स भी आपसे डिस्कशन करेंगे। कुछ के आंसर मैं डिस्कशन करूंगा और कुछ के आंसर आप तक पहुंचाऊंगा कि आप भी कैलकुलेशन करिएगा जिससे कि आपको प्रैक्टिस मिल सके। इसकी पीडीएफ और ये सब मैं आज आपको इसलिए डाल रहा हूं कि आपको इसी तरीके से मैं ग्रुप में भी डिस्कशन करूंगा। कुछ क्वेश्चंस आज डिस्कशन करूंगा, बाकी पीडीएफ पूरी बनाई हुई है और पूरी पीडीएफ क्वेश्चन के साथ मिलेगी, अप टू द मार्क मिलेगी। और कुछ मटेरियल हैंड रिटन भी है, कुछ मटेरियल आपको जो मटेरियल आपको रिटर्न मिल सकता है वो रिटर्न प्रोवाइड करूंगा, जो आपको हैंड रिटन मिल सकता है हैंड रिटन प्रोवाइड करूंगा। जैसा भी मटेरियल मैं आपको दूंगा, लेकिन वो मटेरियल आपके लिए पीजीटी एग्जामिनेशन में बहुत हेल्प करेगा और आपके लिए अच्छे नंबर। और मिनिमम सब्सक्रिप्शन पर हम काम करने जा रहे हैं, बहुत बड़ा सब्सक्रिप्शन नहीं रखा है मैंने, वो सब मैं अगली वीडियो में आपको अनाउंस, रूल्स रेगुलेशन सभी बता दूंगा, कब पीरियड लूंगा वो सब बता दूंगा, टाइमिंग भी बता दूंगा और आपको सब्सक्रिप्शन मनी भी बता दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब आपका इंटरेस्ट होगा कि आप ज्वाइन करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते। सबसे पहला क्वेश्चन ही हमारा यही है, the ratio of the charge and the mass would be greatest, यानी किसमें ज्यादा होगा ratio, ratio of the charge and mass ratio ज्यादा किसमें आता है। तो आपको पता होना चाहिए कि चार्ज मास रेशियो हमेशा ज्यादा इलेक्ट्रॉन का ही माना जाता है और ये चार्ज मास रेशियो हम लोग इलेक्ट्रॉन का निकालते हैं। कैलकुलेशन करके देख लीजिएगा, आपको आंसर भी कंफर्म हो जाएगा कि चार्ज मास रेशियो यानी ई अपॉन एम रेशियो की बात कर रहा है तो ई अपॉन एम रेशियो निकाल लेना। चार्ज आपको पता है कि प्रोटॉन पे कितना होता है, सेम होता है, लेकिन आपको पता है प्रोटॉन का जो मास होगा वो प्रोटॉन का मास बढ़ जाएगा, जब बढ़ेगा तो वैल्यू घट जाएगी। इस तरीके से आप कंसेप्ट पे निकालिएगा, न्यूट्रॉन जीरो हो जाएगा ऊपर, चार्ज और मास तो आएगा ही आएगा, बहुत ज्यादा आ जाएगा। तो इस तरीके से आप इनकी कैलकुलेशन करके देखिएगा तो आपको आंसर जरूर समझ में आ जाएंगे कि जो कहां पर वैल्यू आपको ज्यादा यानी ग्रेटेस्ट कहां पर आ सकती है, वो चीज आपको निकालनी है। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन हमारे सामने है और दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि what is the ratio of the mass of electron to the mass of mass of a proton, यानी कि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन का मास रेशियो क्या होना चाहिए। तो अब आपको पता है कि अगर हम इलेक्ट्रॉन, ये कितना होता है, हाइड्रोजन का जो मास होता है वो eighteen of eighteen hundred thirty seven होता है, तो यानी कि ये इलेक्ट्रॉन के मास का इतना टाइम होता है, तो यानी कि वन अपॉन वैल्यू हो जाती है वन अपॉन एटीन थर्टी सेवन, तो इसको रेशियो में लिख दिया वन रेशियो थर्टीन एटीन थर्टी सेवन लिख रखा है। इस तरीके से इसको लिख सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री पे आ जाइए। As electron moves away from the nucleus, घूमता है, इट्स पोटेंशियल एनर्जी, इसकी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ेगी घटेगी? मुझे तो लगता है कि इसकी पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाएगी, तो आपको ध्यान रखना, इंक्रीजेस पे लगा दीजिएगा टिक। बाकी आप भी डिस्कशन करिएगा, ऐसा नहीं है मैं आपसे लगातार कहता हूं, अपने हर बार में कहता हूं कि आपको अगर कोई कंफ्यूजन लगता है, अगर आपको डाउट लगता है, आपको लगता है कि कहीं पर क्वेश्चन में चेंज होना चाहिए, तो जरूर करूंगा और आपकी बात को भी सामने रखूंगा, ध्यान रखिएगा। Which of the following statement is not correct about the characteristics of the cathode rays? Cathode rays के लिए कौन सा कैरेक्टरिस्टिक ठीक नहीं है? तो they start from the cathode and move towards, ये तो सही है। They travel in straight line in the absence of external, ये भी सही लग रहा है, ठीक है ना। Characteristics of the cathode rays do not depend, ये भी नहीं डिपेंड करती, सही है। और उसके बाद है characteristics of cathode rays depend upon the nature of the gas, तो इसी का अपोजिट हो गया ना, नॉट डिपेंड, यहां पर यहां मटेरियल है, यहां तो नेचर दे रखा है ना, तो nature of the gas of the cathode, cathode ray tube, इसका मतलब है फिर यही स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट नहीं, डिपेंड करता है ये, तो इसका मतलब हुआ कि डी वाले क्वेश्चन पे हम लोग टिक लगाएं कि ये स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट नहीं है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, which of the following statement about the electron is incorrect, करिएगा आप लोग। सिक्स भी करिएगा, the nature of the anode rays depend upon, ये भी सेम पैटर्न पे है, तो दो क्वेश्चन मैं छोड़ रहा हूं और सेवेंथ पे पहुंच रहा हूं। सेवेंथ क्वेश्चन ये कहता है कि the ratio of the specific charge of a proton of an alpha particle, यानी कि इसका मतलब हुआ कि प्रोटॉन और अल्फा पार्टिकल का अगर आप स्पेसिफिक चार्ज देखें तो हमें पता होना चाहिए कि अल्फा पार्टिकल पे कितना होता है, टू यूनिट होता है, प्रोटॉन पे वन यूनिट होता है, तो टू इज टू वन हो जाएगा। लेकिन charge of a proton and alpha particle के हिसाब से, तो अब आप specific charge on the proton and alpha particle, इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि प्रोटॉन पे वन यूनिट है और अल्फा पार्टिकल पे कितना टू यूनिट होगा, तो आप अपने हिसाब से आप देख लीजिएगा आंसर या तो ए होगा या बी होगा, दोनों में से एक कैलकुलेशन लिख करके पता लगेगा। मुझे उम्मीद है specific charge of proton and alpha particle मेरे हिसाब से रेशियो के टर्म में है, तो फिर यहां पर वन इज टू टू ही आना चाहिए। और यानी कि आगे क्वेश्चन देख लेते हैं किस तरीके का दिया है। Atomic number, mass number and atomic species पर दिया है, तो ये क्वेश्चंस भी आपको करने पड़ेंगे और अच्छे क्वेश्चंस आपके लिए हैं। मैं सिर्फ ये वीडियो इसलिए बना रहा हूं कि मैं आप तक क्वेश्चंस जो पहुंचाऊंगा उनका किस तरीके का पैटर्न होगा, किस तरीके का, अ, क्राइटेरिया होगा और कहां तक मैं इन क्वेश्चंस को ले जाऊंगा, मिनिमम से मैक्सिमम लेवल ले जाने की कोशिश करूंगा। ये बात आपको ध्यान रखना, ना मिनिमम पे रखूंगा ना मैक्सिमम पे रखूंगा, मिनिमम से स्टार्ट करूंगा और मैक्सिमम तक ले जाऊंगा, ये मेरा आपसे वादा है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं। Atoms consist of the protons, neutrons and electrons. If the mass of mass of neutron and electron were made half, made half and two times respectively to their neutral, to the actual actual masses then the atomic mass of the C six H twelve कितना होगा? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, दोबारा क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। Atoms, atoms consist of proton, neutron, electron, ठीक है। If the mass of neutron and electron will be made up of half, अगर न्यूट्रॉन का मास और इलेक्ट्रॉन का मास हाफ कर दिया जाए तो ये मान के चलना कि हमें लग रहा है कि आधा हो गया, तो मतलब डिपेंडेंस तो यही हो गया, तो respectively to their actual masses then the atomic mass, तो एटॉमिक मास भी भैया अप्रोक्सीमेटली आधा हो ही जाएगा, क्योंकि मास डिपेंड कर रहा है न्यूट्रॉन्स पे और न्यूट्रॉन ही आधे हो जाएंगे, और जब इलेक्ट्रॉन आधे हुए तो प्रोटॉन भी आधे हो जाएंगे। तो सिंपल सी बात है कि विल रिमेन अप्रोक्सीमेटली हाफ, यानी कि सी ऑप्शन जाना चाहिए इसके अंदर, तो मैं इस पे सी पे टिक करे दे रहा हूं। बाकी आप भी गणितज्ञ हैं, आप भी विशेषज्ञ हैं, आप भी अपना दिमाग लगा लीजिएगा, मैंने अपना दिमाग लगा दिया। Chlorine exist in two isotopic form दे रखा है, but the atomic mass of इतना इज इतना, the indicate the ratio of C thirty seven and C L thirty five is approximately. तो अब आप ध्यान रखिएगा इसमें क्या करना है, तो ये क्वेश्चन तो आप ही करिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, एक आध क्वेश्चन आपको भी करने चाहिए। Nuclei tend to have more neutrons than the protons at high mass number because, ये क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है और ये क्वेश्चन ये कह रहा है कि आखिरकार क्यों है, ये रीजन क्या है। तो reason neutrons are neutral, nuclei tend to have the more neutrons and protons, proton than proton, और at high mass number because neutrons have more masses ना, मोर न्यूट्रॉन्स मिनिमाइज द नहीं, न्यूट्रॉन डिक्रीजेज द बाइंड नहीं, न्यूट्रॉन्स आर न्यूट्रल, तो इनका मतलब ही यही हो गया कि ज्यादा है भाई, जब तुम्हारा कोई वर्क ही नहीं है तो कम रहो या ज्यादा रहो, इससे तुम्हारा क्या लेना देना यार, तो कम रहो ज्यादा रहो, मतलब न्यूट्रल है ना, मेन मुद्दा तो यही पर आ गया। Which of the following oxide of nitrogen is isoelectronic with Chhotu, तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक विद छोटू का कौन है, तो आइसो इलेक्ट्रॉनिक यानी कि यह हो गया छह और आठ दूनी सोलह और छह कितना हो गया, आठ दूनी सोलह हो गया और छह आपका हो गया बाईस, तो चौदह और यहाँ पर आठ, चौदह आठ कितने होते हैं बाईस, ये भी बाईस हो गया, तो बी ऑप्शन आ जाना चाहिए। चलिए बी ऑप्शन पे हम लोग ध्यान दे लेते हैं, इसके बाद इसे भी चेक करें, आठ दूनी सोलह और सात ज्यादा हो गया, तो इसका मतलब है फिर एक ऑप्शन ही सही होगा, तो एक में ज्यादा क्या सोचना, फिर इसी के एन, एन टू ओ को आप लगा लीजिए, ज्यादा आगे पीछे भागने की कोशिश ना करिए। An element has eight electrons in the valence shell, तो भैया क्या है कि जब एट इलेक्ट्रॉन है तो ना तो ये लूज करेगा और ना ही इसे गेन करने की टेंडेंसी है, है ना, और अगर ये बॉन्ड बनाने की हिम्मत भी करेगा तो दूसरे के साथ बनाएगा नहीं, बनाएगा नहीं तो मतलब ये कि ये अपने साथ बॉन्ड बना सकता है, अपने साथ बॉन्ड बना सकता है, नहीं बना पाएगा क्योंकि ये तो ऑलरेडी आइसोलेटेड है, तो ये भी गया क्वेश्चन। तो इट नाइदर गेन, हाँ ये ना तो लॉस करेगा ना गेन, तो पांचवें का जो आंसर आना चाहिए वो पांचवें का फिर आंसर फिर सी आ जाना चाहिए। मेरे, मेरे, मेरे हिसाब से सी पर मैं टिक लगाऊंगा, इस तरीके से सी पर लगा लेता हूं।
An atom has the electronic configuration इतना दिया हुआ है, इतना दिया हुआ है, its atomic weight is 80, its atomic number and निकाल लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। If the atomic weight of an electron इतना, ये भी आप सिंपल कर लोगे, वही छठे सातवें का क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे ही अब धीरे धीरे मैं लेवल को बढ़ाऊंगा और आपके सामने हर तरीके के क्वेश्चंस रख रहा हूं। देखिए ये आपको एक्सप्रेशन वाले भी मिल जाएंगे, यहाँ ये क्वेश्चन भी मिलेंगे आपको। तो ये क्वेश्चन आप करिएगा, स्क्रीनशॉट लीजिए इसका, और जितनी भी पीडीएफ है अपने पेड ग्रुप में प्रोवाइड करूंगा और यहां पर पेड ग्रुप की कंडीशंस मैं अगली वीडियो में डाल दूंगा कि क्या क्या कंडीशन, मिनिमाइज मिनिमम आपका सबसे मिनिमम सब्सक्रिप्शन पर काम करूंगा, सबसे मिनिमम आप पे, पे करेंगे और उसके बाद आपको मिलेगा फुल मजा। इस पे आपको जितने भी टॉपिक हैं टॉपिक वाइज आपको क्वेश्चंस दूंगा। सिर्फ वीडियो का देने का पर्पस है आपको ये क्वेश्चंस भी यानी प्रिंटेड भी मिलेंगे और हैंड रिटन भी मिलेंगे। जो मैं प्रिंटेड करवा चुका हूं वो कर, करवा लिया और भी करवा रहा हूं। बाकी जितने भी हैं वो छोटी छोटी बुकलेट्स मैंने बना दिए हैं, उन छोटी छोटी बुकलेट्स के अकॉर्डिंग देखिए ये क्वेश्चंस मैंने डाल दिए हैं। अब आप इनको क्वेश्चन को देखिए, अच्छा लगेगा आपको, जरूर काम करने में मजा आएगा कि देखिए atomic model Planck's quantum theory पर अलग क्वेश्चन डाले हुए हैं, रदरफोर्ड्स एक्सपेरिमेंट स्कैटरिंग पे मैंने क्वेश्चन कुछ दस बारह बना दिए हैं, तो ये क्वेश्चन मैंने अलग डाल दिए हैं। इसी तरीके से कुछ क्वेश्चन अलग से बना दिए। तो ये मैं क्वेश्चन करवाने के मतलब सिर्फ ये है कि मैं आप तक जरूर बता दूं कि मेरे पास जो चीजें हैं वो किस तरीके की हैं, यानी कि ये आप जरूर ध्यान दे लें कि साहब हम आपको जो क्वेश्चन दे रहे हैं क्या उन पे आप लोग, जैसे ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आ सकता है, द टाइम टेकन है ना, ये क्वेश्चन अगर आप ध्यान दें तो ये वाला क्वेश्चन बहुत अच्छा है कि भाई क्वेश्चन नंबर कौन सा है, क्वेश्चन नंबर हमारा 15 है, और जरा आप पढ़ लीजिए आपको समझ में आएगा कि आखिरकार क्वेश्चन नंबर 15 क्या कह रहा है और क्या कहना चाहिए इस क्वेश्चन को कि the time taken for an electron to complete one revolution in the Bohr orbit, कितना टाइम लगेगा बताइएगा आप जरा, है ना। तो इस तरीके के इनके आंसर्स भी मैंने लगा रखे हैं, लेकिन ये सभी पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। और प्रोवाइड देखिए यहाँ पर स्पेक्ट्रम आयनाइजेशन एंथैल्पी इस तरीके के क्वेश्चन भी डाले हैं, क्वेश्चन ऐसे भी डाले हैं कि मैंने जैसे ये एनर्जी, ये ये क्वेश्चन भी बहुत आता है, 19 मेथड पे क्वेश्चन बहुत आता है, ये भी क्वेश्चन मैं करवाऊंगा आपको, ऐसे 25वां क्वेश्चन भी करवाऊंगा। मैंने शुरुआत आपसे की इसलिए कि आप जान लें कि हम लोगों का क्वेश्चन, देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन कहीं से भी आप ये मान के चलिए कि आपको ये क्वेश्चन सब इसलिए दिए जा रहे हैं कि आप प्रैक्टिस करते रहेंगे। ऐसे करके मैंने chapter wise topic wise questions बनाए हैं और ये क्वेश्चन आपको भरपूर मिलेंगे। इनको मैं अपनी बुकलेट से आपको देता रहूंगा और बुकलेट मैंने आपको बता दी है कि मेरे पास बुकलेट जो है वो मैंने छोटी छोटी बुकलेट्स के फॉर्म में चार चार पांच पांच चैप्टर्स का ग्रुप, यानी फिजिकल का अलग, इनऑर्गेनिक का अलग, ऑर्गेनिक का अलग, ऐसे करके बंच बनवा रखे हैं, चैप्टर वाइज भी बनवाए हैं। जो मुझे लगा जैसे उस तरीके से मैंने बनवाया, जिसमें लिखने में दिक्कत हो रही उसको मैंने हैंड रिटन भी लिखा है। और बाकी मेरे पास जो मटेरियल जैसा है, जैसे कि जहां पर पॉसिबिलिटी थी वो पॉसिबिलिटी मैंने प्रोवाइड की है।
तो जितनी देखिए ये श्रोडिंगर वेव इक्वेशन का क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आ सकता है एग्जाम में, ऐसे क्वेश्चन भी मैंने डाले हैं। ये क्वेश्चन सेलेक्टेड है और आपके लिए बहुत मददगार होंगे ये क्वेश्चन, इसी उम्मीद को लेकर के मैंने ये वीडियो बनाई हुई है। तो देखिए ये सब क्वेश्चन आप देख लीजिए। अब ये क्वेश्चन हो सकता है पॉसिबिलिटी आपको लगे बहुत सारे आते हो, बहुत सारे ना, ये क्वेश्चन भी खूब आया हुआ है, orbital angular momentum of D, D electron, ये खूब, खूब आता है क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन भी खूब आता है ट्वेल्व वाला। कुछ क्वेश्चन मैंने जो हमारे सैंपल पेपर थे उनमें से भी उठा लिए हैं, यानी कि जो पेपर हमारे आ चुके हैं, अ, PGT के, उनमें से भी मैंने क्वेश्चन उठाए हैं। तो इस तरीके से मैंने ये बाईस तेईस क्वेश्चन आप तक पहुंचाने की कोशिश की है। इन बाईस तेईस क्वेश्चन के बाद मैंने इनके आंसर्स भी लगाऊंगा लास्ट में, इस तरीके से आंसर भी मैं लगा दूंगा, ये, ये आंसर भी मैं लगा दूंगा, टॉप चैप्टर वाइज लगा दूंगा, टॉपिक वाइज लगा दूंगा, जिससे कि आपको दिक्कत नहीं रहेगी कि कहां से कहां तक क्वेश्चन वाइज भी लगा दूंगा, आंसर ऐसे करके लगा दूंगा, तो आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो आप ध्यान से इस वीडियो को देखिए और मैं क्या कहना चाह रहा हूं वो भी समझिए। और अगर पीडीएफ आपको चाहिए है तो इस पीडीएफ के लिए आपको पेड ग्रुप में जुड़ना पड़ेगा। उस पेड ग्रुप का मिनिमम सब्सक्रिप्शन भी आपको अगली वीडियोस में, उसकी कंडीशंस भी आपको अगली वीडियोस में बता दी जाएंगी और आप हमारे साथ बने रहिए। इसी वीक से मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं पूरा फुल पेड आपकी क्लासेस, और आप हमारे साथ बने रहेंगे तो केमिस्ट्री की तैयारी भरपूर होती रहेगी। फिर मिलेंगे आपको नई वीडियो में, तब तक आप इसको पढ़िए, रिवाइज करिए और हम जो कहना चाह रहे हैं उसे समझिए, और उसके बाद हमारे साथ अगर तैयारी के लिए इंटरेस्टेड हो तो ज्वाइन हमें करिए। हम अपना नंबर अगले इसी लगातार चैनल पर बताते रहते हैं, उस चैनल के थ्रू आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पेड ग्रुप को ज्वाइन भी कर सकते हैं आप लोग। Thank you, have a nice day.